हेलो एवरिवन देस इस नकीब एहमद क्रिकेट इन पिटनेस कोच और अगर आप मेरे चैनल पे नहे हैं दोस्तो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजी क्यों कैसे से क्रिकेट वेडियोज एंड रिल्स हम हमेशा लाते रहते हैं और जी प्रेंट साथ ही बगल में रेड वाले बि डिस्क्रिप्शन में डालूंगा वह अभी आप लेग लोग देख सकते हो कि कैसे आप प्येसल केल सकते हो लेकिन यह जो आज यह जो तरीका में बता रहा हूं यह शार्ट कट तरीका है कि कैसे आप बिना काईलियाजम ड्रापिंग केले हुए बिना पाकिसान अंडर 19 केले हुए बिना पाकिस्तान रीजिनल जो क्रिकेट है वो केले हुए आप कैसे प्येसल में जा सकते हो लेकिन यह जो तरीका मैं आज बता रहा हूं मेरे दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छे चांसिस होते हैं पास्ट बालर्स के लिए स्पिनर्स और जो बेट्समें होते हैं उस है कि आप लोगों ने देखा था हारिस रहूब को हारिस रहूब जिस तरीके से मतलब पाकिस्तान सूपर लीग उसने कीले और पिर उसके बाद बेग बेश अस्ट्रेलिया में जो लीग हो रहे हैं वो और उसके बाद पाकिस्तान क्रिकेट टीम वो आप लोगों को पता है उसने ना रीजनल क्रिकट केली हुई थी ना ग्रीटू केला हुआ था ना काईज़म ट्रापिक कुछ भी उसने नहीं केला हुआ था उसने भी एक शाट कट मारी थी तो तरीका मैं आप लोगों को बताऊंगा वो चांसिस आपके पास तभी है मेरे दोस्तो जब आपके पास «140 या 138 प्लस पेस को». उसके लिए क्या होता है मेरे दोस्तों के जो क्रोवा ने कि प्रण thankful chut Chic 영oubadd united सारी जो team in here 온 past ballers के लिए trials करवा देते लेकिन उसमें वह past ballers आसकते हैं जिसके पास जिसके पासchodными past lie और बलस पेस तो अगर आप पास यह Works हो अगल एक है open open trials होते हैं क्वई भी आसकता है उसमें आप अगर वहाँ पे आते हो और अपने आपको मनवा लेते हो और आप 138 या 140 प्लस पेस के साथ बाल डाल सकते हो तो आपकी 90 या 85% है कि आपकी सेलेक्शन हो सकती है इस अ इमर्जिंग प्लेयर पाकिस्तान सूपर लीग के लिए और इसके बाद अगर आप वहाँ पे पेनर और बेट्समेंग के लिए कापी मुश्किल है इस अ शार्टकट पाकिस्तान सूपर लीग में आना लेकिन पास्ट बालर के साथ उन पास्ट बालर के पास जो 138 या 140 प्लस पेस के साथ बाल करा सकते हो तो उसके लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा चांस है तो यह थी बाल देतक ही कि लिए करें लीज के लिए histories अ प्कापी जब